ये दो समीकरण हैं और इनको हल करके x और y का मान ज्ञात करना है। तो हम पहले शुरू करते हैं विलोपन विधि। विलोपन विधि में क्या किया जाता है, किसी एक पद को विलुप्त कर दिया जाता है, चाहे x को हम विलुप्त कर दें चाहे y को। तो विलोपन विधि का इस्तेमाल करेंगे। पहले हम एक काम करते हैं, पहले हम देख रहे हैं कि अभी ना तो x का गुणांक बराबर है और ना ही y का बराबर है, ना x का और ना ही y का। तो अगर हम समीकरण 2 में 2 से दोनों पक्षों में गुणा कर देते हैं तो ये जो बटे में 2 है ये क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो हम समीकरण 2 में 2 से गुणा करने पर, गुणा करते हैं भाई, जब गुणा होगा तो कर ही देते हैं। 2 गुणे 1/2x plus 2 गुणे 1/2y बराबर 6 गुणे 2, ऐसा बनेगा। पूरे में गुणा हो गया है, 2 से 2 ये खत्म, ये 2 से ये खत्म, तो यहां बचा क्या, x एक कम x plus y एक कम y बराबर 6 दूनी 12। पहला समीकरण जो था हमारा उसको भी लिख लेते हैं, x minus Y बराबर 3, ये था हमारा दूसरा वाला, इसको चाहो तो 3 कह दो, और ये क्या है, ये पहला वाला। हम क्या करेंगे, समीकरण 3 व 1 को जोड़ने पर, क्या करने पर, जोड़ने पर, तो जब जोड़ोगे तो ये y plus का है, ये माइनस का, ये कट जाएगा, ये दोनों जुड़ जाएंगे तो 2x बराबर 12 और 3 15 हो गया, तो x बराबर आ जाएगा 15/2, है ना। ये हो गया x का मान। अब x का मान ले जाके किसी में भी रख सकते हो आप, एक में भी रख सकते हो और दो में भी रख सकते हो, जो कम वैल्यू वाला हो उसी में रखा जाता है। तो x का मान समीकरण 1 में रखने पर, तो समीकरण 1 यहां भी लिखा हुआ है, यहां भी लिखा हुआ है, हम यहां पे रख रहे हैं। देखो जहां पर x है वहां पे लिखेंगे 15/2, यहां पे लिख दिया हमने 15/2 माइनस y बराबर 3।
y को उधर ले जाते हैं, इधर माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, बराबर कुछ पार, और 3 को इधर ले आते हैं तो 15/2 माइनस 3 बराबर इधर y चला गया है, 3 इधर प्लस में था, इधर है माइनस में। अब इसको हल करेंगे तो 2 तिया 6, 15 माइनस 6/2 बराबर y। 15 में से 6 निकल जाएगा, कितना बचेगा 9।
दिख नहीं रहा सर।
9, 15 में से 6 निकल गया, यहां तक ठीक है आ? तो 15 में से 6 निकल जाएगा, कितना बचेगा 9, 9/2। ये हो गया हमारा y का मान। तो x का भी मान आ चुका है और y का भी मान आ चुका है। अब हम लोग देखते हैं प्रतिस्थापन विधि। तो पहले हम लिख लेते हैं दोनों समीकरण को। पहला समीकरण था x minus Y बराबर 3 और दूसरा है 1/2 x plus 1/2 y बराबर 6। ये पहला है और ये दूसरा है। तो पहले तो हम दूसरे वाले समीकरण को हल करके आसान बना लेते हैं। समीकरण 2 में 2 से गुणा, जब गुणा करेंगे तो हो जाएगा 2 गुणे 1/2 x plus यहां भी गुणा होगा 2 गुणे 1/2 y बराबर 6 गुणे 2। अब ये 2 से 2 कट जाएगा, ये 2 से 2 कट जाएगा, यहां मिलेगा x plus y बराबर 12। समीकरण 2 हमारा बदल के इस तरीके से आ गया है। इसको हम समीकरण 2 ही मानेंगे, ठीक है, 2 ही तो है, गुणा कर दिया, बस इतनी बात है। अब क्या करेंगे, चाहे समीकरण 1 से x का मान निकाल ले और चाहे समीकरण 2 से x का मान निकाल ले, क्योंकि प्रतिस्थापन विधि में से किसी एक का मान निकाल के दूसरे समीकरण में रख दिया जाता है। अगर हम यहां से x का मान निकालते हैं तो क्या मिलेगा, x बराबर y को उधर भेज दो तो 12 माइनस y, ये समीकरण 2 को ही हल किया हमने, है ना। इसको ले जाएंगे समीकरण 1 में रख देंगे, किसमें रखेंगे, समीकरण 1 में रखने पर। देखो इसी में से हमने x का मान निकाल लिया, y को उधर भेज दिया है। अब समीकरण 1 में ले जाएंगे, रखेंगे, जहां पर x होगा वहां पर 12 माइनस y रखेंगे। तो यहाँ पे x है, यहाँ पे लिख देंगे कितना भाई x यहाँ पे 12 माइनस y, फिर आगे क्या है माइनस y बराबर कितना 3। दोनों y minus minus के हैं, समान चिन्ह वाले हैं, जुड़ जाएंगे। तो 12 माइनस y और y कितना हो गया 2y बराबर कितना 3। Y वाले पद को बराबर को उधर ले जाओगे तो वो प्लस में हो जाएगा और 3 को उधर ले आओगे तो 12 माइनस 3 ये उधर गया तो हो गया कितना 2y plus का। 12 में से 3 निकल गया 9 बचा, इधर 2y, तो y बराबर हो जाएगा 9/2। Y का मान आ चुका है। इसको ले जाके चाहे समीकरण 1 में रखो चाहे 2 में रखो और x का मान पता चल जाएगा। तो y बराबर 9/2 समीकरण 1 में रखने पर रख देते हैं भाई। समीकरण 1 है क्या, x minus y, y कितना है 9/2 है, 9/2 बराबर कितना 3। इसको भेज दो उधर, तो x बराबर हो जाएगा 3, उधर पहले से था उधर जाएगा तो ये इधर माइनस में उधर जाएगा प्लस में, प्लस 9/2। तो x बराबर 2 3 6 और प्लस 9/2, तो x बराबर 9 6 15/2। x का मान भी आ चुका है और y का मान भी आ चुका है। प्रतिस्थापन विधि में जो मान आया है वही विलोपन विधि में भी आया हुआ है।